नमस्कार दोस्तों मैं सुजीद कुमार सिंग एडवान्स एक्सल ट्रेनिंग सेंटर से आपका स्वागत करता हूं हमारे इस ऑनलाइन प्रेडियो टुटोरियल में दोस्तों आप मेरे prevented मेरे Gastel के देखके कुछ अलग सोचते हों कि क्या मेरे बरवर मेरे स्कीन तरस आता है क्योंकि मैं एर्वान्स एक्सल की ट्र phenomenon की क्या था हूं बाद सही है। मैं डैली मेराता हूँ अडवान से लेकिन कुछ दिनों से मैं अपने गाउं बिहार मुझवफर्पुर में हूँ तो कि मैं डाइड फार्मिन सेक्टर से थे और तब यह थोड़ी सी खराब चल रही है तो थोड़ा सा ताइम मैं उनमें भी दे रहा हूं और एक प्रोड़क्त है जिसके बारे में आज मैं डिसक्स करना चाहूंगा आपसे यह मेरे टॉपिक से हटके कि मेरे भी चैनल पे हमेशा एडवांस एक्षिंस मैं अभी अच्छा साथ चीज है हर्बर मुरिंगा पाउडर यह हमारा संप सुझीतन बिंट गूट का है हमारा एकल्चल का है यह नेचरल है लोग हमारे डैड लोग बनाते हैं आखिर है क्या इसके बारे में बताता हम आपको सब्सक्राइब मुरिंगा मतलग कि सहजन की पत्ते का पाउडर है फुल नेचरल कोई प्रोसेसिंग कोई केमिकल यूज नहीं किया गया है जिनरली इसको सुखाया जाता है धूथ में और भी कप्रे से ढखके ताकि इसका कलर डिसकलर नहों और फिर इसको निक्स दिया जाता है मिक्सर एन पीविई आता है यूज उसको चंडे से चान нап कर निकाल जाता है मोटा सन होता है सं को हमों खटा देता है इसको पाने के साथ मिला शुबह सुबह सुबह आप ले सकते हैं खाली पेसगार फैदा चाली के शुबह प्त्यक का सुबह नहीं होता है एक पत्ते का स्वाहत जोताँ है कि उसने बहुत है कि इसको लोग होता है इसको नियुक्ता एक छामे होगता है कोसी पत्ते को शॉठका होता और font कि स्पट नर्व कि आसरा कर भी अधर थैसानी खाल मतलब करद्रा कि इसकी जो खेटी होते हैं। वह बाइजन सोती हैं ऑव हम लोग सब्जीर में जालते हैं कि यह मगोड़े से बचाया जा सके उसकी उत्पाद उनको भराया जा सके कि लेकिन हमारे फॉर्म जो हमारा एस्पीय फॉर्म उस फॉर्म के अंदर में क्यां logged उता है मेरे पास खुद का यह इसान सबस्चन हो सबक्राएं ड्राल का तो अबर्मी फॉर्म पोश्ट पड्यूज करते हैं और उसी करते कहने भबमी किंपोश्ट क्या होता एक जैव क्था दोता है जो कि केचुऊ उसको फर्न करता है मतलब कि वह क्खा कि आनके के जंगल और जोब पत्ती पूल पत्ते पेर जो व्य Mackie स्ट होते हैं इसको खाता है और काने कि युथ उसकी जो लीद होती है वो खाद कर लाता है और पुरी तरह तरह से शेफ होता और गयनिक होता है को गोबर और घास से बना होता है तो और गयनिक के मतलब हुआ कि इसमें किसी भी तरह का गया कि तो इसकी वाकि कोई साइट इफेक्ट नहीं होता है कि दूसरा पेर इस तरह का होता है आप जब सामने दिख रहे हैं पेर इस तरह को हुआ है अब चोटा पीर है बडाव भी देखेंगे तो इस तरह का पी नुटे मेरा फार्म का इसीन है अब बैमिफिट क्या है इसका इस मोरेंगा पावडर से क्या है है कि अब इसके बारे में व्य निकाला हूं क्योंकि हमारे यहां बनाते हैं वह फार्माशिट कल जाइपुर से कर रहे हैं? कर रहे हैं उनने इसको त्यार किया हुआ है है कि तक है कि लंबी फली वाली सब्सक्राइब होता है जो भारत और दुनिया वर्मानित है कि इस पीर का हर स्वास्त के लिए बहुत ला पर गाया है कि इसको अमेर्जी में मुरिंगा या डंब स्टिक भी कहते हैं है हिंडी में सहाजन आफ़ाली आफ़ाते भी ओंगे और इसको रहा जाता है जी हाँ अरी यह अधियर कर जाता है इससे पानी की ज़्रूत की होती है तेजी से बढ़ता है ऑफ यह मूलता भारत का ही अब इसके वेनिविट करता है। सोहजन की जो पत्ती होती है। पत्तियों में प्रोटीन, विटामीन B6, विटामीन C, विटामीन A, विटामीन E, आइरन, मैकनेशियम, प्रोटेशियम, जीक्न जेसे तर्ट पाए जाते हैं। इसकी फली में वितामिन-c सहरजन की पत्यों में कैर्सियम का पाथूर माथट्र होता है सहरजन में anti-oxidant popular plant compound भी होता है अब देखिए ईजसाओं की सुख्षी पत्यों का 100G पाउडर को 100Gs में एकाथु कैर्सियम पालक से 25 पत्यवचक से एडे टूर्ड गाजर से 10 गुना जादा अधिक वीटा केटिरिट होता है जो कि आखो, स्क्रीन, रोग पती रोधक तंध के बहुत लाग विदायत है सारजर में केले से 3 गुना जादा पोटेशियम और संत्रे से 7 गुना जादा बिटामिन C होता है एक पत्या प्रोटीन का भीतरीन स reminder है एक कप ताजी पत्य गुना फिर्स मीन से साथ में प्रोटीन किसी प्रकार के मत्षारी स्रोष से मिले प्रोटीन से कम नहीं है आपके हावश्चिक अमीनो एसीद पातना है और इसके फली के बारे में बहुत सारे हैं इसकी पली पत्ती के सूप बना सकते हैं तो इतने सारे पेट के समश्याव के लिए कारगर होता है बजन को घटाने के लिए कारगर होता है जो लेडीज अभी जस्त मा बनी है उनके दूद के लिए अच्छा होता है इसके लिए उनक तो पूरा करता है और जल्दी थकान नहीं होने देता है यह कीपनी या स्टोन समस्टों में कारगर है थराइब रोग लिए कि भी शाजन खाना बहुत अच्छा फैदेबंद सहजन एकभी एहर टॉनिक भी है बाल अगर घंडी है तो इसकी इसका इस्तामाल कर सकते पत्तियां प्ति के पाउडर का भी सेवन आपको बताता हूं इसका फाइदा जैसे कि आप देख रहेंगी इसमें केलसियम बहुत जादा होता है जाए है उसके प्त्य पत्तिय में है कील तो उसके बजाएं आप ग इसका इसका इस्तिमाल कर सकते हैं क्योंकि इसमें कैल्सियम जदा है तो हडी को मजगूत करता हता है। कभी-कभी हमें सहीया चरते हैं चलैप मने बहुत जदार में कारगर होता है। अगर अगर चुछर निकाल जाता है तो बहुत साइप से वर्पूर है में और धूरली पूरली नेचरल है। इसमें को हम लोग इसे साग का तक पत्ते को ढाल काते हैं इसके फूल का हम लोग और नेर्दय जब ऑड़र हमें मिलता है तो हम इसको स्पाइभ्ट करते हैं मतलब कि आप जब बोलाओं जैसर्य मिलेगा आपको जो महीने साल बर दो साल पहले का पैक किया हुआ समा नहीं मिलेगा हमेशा अपका इरुजिन मिलेगा एक बेनिफित होता है तो आपको इस तरह की पाउडर को खाना चाहते हैं आप वडिंगा पाउडर शाजर के बारे में और डिसर्च कीजिए और मैं इसको सेवन कर रहा हूँ पिसले तीन-चार महीने सी और मुझे बहुत ज़दा बेनिफित है और बहुत ज़दा एनर्जी है क्योंकि मैं पंदर सुला गंथा क्लास लेता हूँ तो इससे में एनर्जी की ज़रूत बढ़ती है तो आप अगर और करना चाहते हैं तो क्योंकि डाइड इसको कंपनी को बेजते हैं जो कंपनी मेलेसिया की है और वो उसकी इस पाउडर को करते हैं टैबलेट एंग कैपसूल बनाते हैं और फिर वापस इंद्धाने इंपोर्ट करते हैं लोग तो इसलिए हमने इसको पूरी की पूरी संप्लिमेंट है और सेफ है 100% सेफ है आप अगर नहीं खरी सकते तो आप बना भी सकते आपके आसपास में पेर में जाएगा तो इसके पाउडर को पत्ते को अच्छीतर से दोईए दोने के बाद उसको धूप में सुखाईए खप्रा रखके शुखाईए अगर आप लेना चाहते हैं तो आप जो है नीचे फॉर्म है उस फॉर्म को फिल कर दें अपना डेटेल डाल दें ताकि परसेशिंग में चला जाएगा फिर जैसे इस पैस होगा डिस्पैस से पहले आपको पेमेंट लिंक दिया जाएगा ताकि वहां प्याप 125 रुटे की पेमेंट करें और आपको शेल हो जाए पहल और आज नीचे का फॉर्म हॉर्म को फिल कर दीजिये है फिल करने के बाद अगर अगर उसके बाद आपका प्रसेस तैयारico buscar ओने के से बाध परिवन में दिया भाद सक्रेवाइं करेंगा और आपको ऑडर अगले तीन से चार दिन में पहुंच जाएगा वाइब स्पीद पोस्ट तो अच्छा लगें तो लाइक कीजिए स्सक्राइब कीजिए चैनल को और एडवांस एक्सल सीखना चाहते हैं तो एडवांस एक्सल भी सीख सकते हैं और साथ में कोई कोश्चन निया डाउट हो तो मुझे कॉल कर सकते हैं और खरीदार चाहे तो खरीच सकते हैं ताहिए वाजब दीजिए आपना इस्टे